और दोस्तों अब जानते हैं अपने नए राष्ट्रपति के बारे में बहुत सी ऐसी जानकारी जो किसी को पता नहीं होगी। नंबर वन, draupadi murmu का जन्म ओडिशा के मयूरगंज जिले के बैदपोसी गांव में बीस जून उन्नीस सौ अट्ठावन को आदिवासी जाति में हुआ। नंबर टू, उनके पिता का नाम बिरांची नारायण टुडू है और उनका विवाह श्यामाचरण मुर्मू से हुआ था। नंबर थ्री, उनका बचपन बेहद अभावों और गरीबी में बीता था, लेकिन उन्होंने अपनी मेहनत के चलते इतना कुछ हासिल किया है। नंबर फोर, भुवनेश्वर के रमादेवी विमेंस कॉलेज में ग्रेजुएशन तक पढ़ाई पूरी की। नंबर फाइव, उन्नीस सौ उनासी से उन्नीस सौ तिरासी तक सिंचाई और बिजली विभाग में जूनियर असिस्टेंट के रूप में कार्य किया था। इसके बाद उन्नीस सौ चौरानवे से उन्नीस सौ सत्तानवे तक उन्होंने ऑनरेरी असिस्टेंट टीचर के रूप में कार्य किया। नंबर सिक्स, द्रौपदी झारखंड की आदिवासी पूर्णकालिक राज्यपाल है और दो हज़ार पंद्रह से दो हज़ार इक्कीस तक राज्य की गवर्नर के रूप में भी अपनी सेवाएं दी है। नंबर सेवन, देश की पहली ट्राइबल राष्ट्रपति और साथ ही देश की दूसरी महिला राष्ट्रपति और सबसे कम उम्र की राष्ट्रपति बनने का रिकॉर्ड भी उन्हीं के नाम है। नंबर एट, श्यामाचरण मुर्मू और draupadi murmu को तीन संतानें हुई। इनमें दो बेटे और एक बेटी हुई, लेकिन मुर्मू के पति और दोनों बेटों की मृत्यु हो गई थी। अभी परिवार में मुर्मू की एक बेटी है। नंबर नाइन, मुर्मू के दूसरे बेटे की मौत रहस्यमय रही क्योंकि वे अपने बिस्तर पर बेहोशी की हालत में मिले थे, जिसके बाद उन्हें पास के अस्पताल में पहुंचाया गया और उसके बाद राजधानी भुवनेश्वर के अस्पताल में ले गए, लेकिन वो बच नहीं सका। नंबर टेन, दो हज़ार सोलह में मुर्मू ने रांची कश्यप मेडिकल कॉलेज द्वारा आयोजित एक रन ऑफ विजन प्रोग्राम में अपनी आंखें दान करने की घोषणा भी की है। नंबर इलेवन, उन्नीस सौ सत्तानवे में भारतीय जनता पार्टी के साथ जुड़ी और पहली बार पार्षद का चुनाव लड़ते हुए अच्छी जीत भी दर्ज की। इसी बीच उन्हें बी जे पी की तरफ से एस टी मोर्चा के जिला उपाध्यक्ष बनाया गया। उसके बाद भारतीय जनता पार्टी ने इन्हें दो बार विधायक का टिकट दिया और दोनों बार रायरंगपुर से विधायक चुनी गई। नंबर ट्वेल्व, मुर्मू मानती है कि life is not bed of roses, जीवन कठिनाइयों के बीच ही रहेगा और हमें आगे बढ़ना होगा, कोई पुश करके कभी हमको आगे नहीं बढ़ा पाएगा। और अब मुर्मू भारत की राष्ट्रपति बनने जा रही है। या राष्ट्रपति का चुनाव अप्रत्यक्ष निर्वाचन यानी इनडायरेक्ट इलेक्शन द्वारा होता है। इसका मतलब यह है कि राष्ट्रपति का चुनाव इलेक्टोरल कॉलेज करता है और देश की जनता राष्ट्रपति का चुनाव सीधे खुद नहीं करती, बल्कि उसके वोट से चुने हुए प्रतिनिधि यानी सांसद और विधायक करते हैं। राष्ट्रपति पद के लिए क्या क्या जरूरी है? भारत का नागरिक होना चाहिए, पैंतीस वर्ष की आयु से ज्यादा की होनी चाहिए। नंबर वन, सबसे पहले प्रत्येक उम्मीदवार को अपना नामांकन दाखिल करना होता है, मतलब फॉर्म भर के देना होता है। नंबर टू, राष्ट्रपति चुनाव लड़ने वाले व्यक्ति को पंद्रह हजार रुपए से अधिक जमा करने होते हैं। नंबर थ्री, पचास समर्थकों के हस्ताक्षर की भी सूची भी देनी पड़ती है। क्या आपको पता है एम पी यानी सांसदों को हरे रंग और एम एल ए यानी विधायक को गुलाबी रंग का मतपत्र देने के साथ साथ विशेष पेन भी दिया जाता है, जिसका उपयोग वे अपने वोट रिकॉर्ड करने के लिए कर सकते हैं। मतपत्र में सभी उम्मीदवारों के नाम होते हैं जो राष्ट्रपति चुनाव लड़ रहे हैं और वो अपने पसंद के हिसाब से नंबर डाल सकते हैं। और आपको ये जानकर हैरानी होगी कि वोट डालने वाले सांसदों और विधायकों के वोट का वेटेज अलग अलग होता है, यानी हरियाणा के एम पी की वैल्यू गोवा के एम पी से कम होगी, क्योंकि ये सब उनके राज्य की आबादी पर निर्भर करता है। उदाहरण के लिए देखें तो विधायक के मामले में जिस राज्य का विधायक हो उसकी आबादी देखी जाती है और उस प्रदेश के विधानसभा सदस्यों की संख्या देखी जाती है। वेटेज निकालने के लिए प्रदेश की जनसंख्या को चुने हुए विधायक की संख्या से बांटा जाता है, उसे फिर एक हजार से भाग दिया जाता है और अब जो आंकड़ा आता है वही राज्य के वोट का वेटेज होता है। उदाहरण के लिए उत्तर प्रदेश में चार सौ दो विधानसभा सीटें हैं और यहाँ की जनसंख्या साल उन्नीस सौ इकहत्तर की जनगणना के मुताबिक आठ करोड़ अड़तीस लाख उनपचास हजार नौ सौ पांच है और इस हिसाब से यहाँ विधायक के मतपत्र का मूल्य दो सौ आठ है। दोस्तों, अगर आपको भी ये लगता है कि बीजेपी ने काबिल लोगों को अच्छे पद दिए हैं तो कमेंट करें और बताइए कांग्रेस अभी भी अपने परिवार के लोगों को क्यों नहीं हटा रही है। वो दोस्तों, तो अगर आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल ज्ञान काम का को अभी सब्सक्राइब करें।